हेलो बच्चों, स्वागत है आपका। बच्चों, ये हमारी विज्ञान की सिक्स क्लास की बेटा worksheet है, जिसकी हमारी जो डेट है वो है 25 नवंबर 2020 और हमारी कार्यपत्रक की जो संख्या है वो है 16। इसमें बच्चों हमारा चैप्टर है वो नया चैप्टर शुरू हुआ है, प्रकाश, छाएँ एंड परावर्तन। ठीक है, तो हम समझते हैं अपना जो हमारी worksheet में लिखी है समझते हैं। और बच्चों जो चैप्टर आपको worksheet में दे रखा है इसको जो भी आपके पास बुक अवेलेबल है, जैसे आपके पास एन सी ई आर टी तो अवेलेबल होगी क्योंकि ये हमको क्या है सरकार ने दे देती है, तो बेटा ये टॉपिक आप उसमें से ज़रूर पढ़िएगा, इससे आपका जो टॉपिक है वो स्ट्रॉन्ग बनेगा। अब हम क्या शुरू करते हैं। क्या विद्युत के चले जाने पर क्या आप रात में पढ़ सकते हैं? विद्युत माने जो आप नॉर्मली जिसको आप बिजली बोलते हैं, लाइट बोलते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बोलते हैं, क्या वो चली जाए तो क्या आप पढ़ पाएंगे? आंखों के आंखों के होते हुए भी नहीं, क्योंकि प्रकाश नहीं होता। कि अगर आपकी आंखें तो उपस्थित है, प्रेजेंट है, बट आप क्या है, जब आपकी लाइट चली जाती है तो आप क्या है, कोई भी वस्तु को, कोई भी पुस्तक है, कुछ भी क्या है उसको नहीं देख पाएंगे। क्यों? क्योंकि कोई प्रकाश नहीं होता। कमरे में प्रकाश का स्रोत जो होता है, मतलब जो सोर्स होता है जिसके कारण हम देख पाते हैं किसी भी वस्तु को, वो क्या होता है, बल्ब। ठीक है, इसी प्रकार सूर्य प्रकाश में एक ऐसा पिंड है जो पृथ्वी को प्रकाशित करता है, जो वस्तुएं सूर्य की तरह, ठीक है, तो क्या है हमारा जो सूर्य है वो क्या है, हमारा एक पिंड है जो पूरी पृथ्वी को क्या कहता है, लाइट देता है, प्रकाशित करता है। और जो वस्तुएं सूर्य की तरह स्वयं प्रकाश का उत्सर्जन करती हैं उन्हें दीप्त पिंड कहते हैं। जैसे क्या है, सूर्य क्या अपनी जो लाइट है उसको निकालता है, ऐसे पिंड को, ऐसी वस्तुओं को क्या कहते हैं हम, दीप्त पिंड। जैसे इसमें आपकी जो है टॉर्च भी आएगी, आपका ये क्या है, ये जुगनू जो आपको रात को अधिकतर ये क्या है गांव में दिखाई देते हैं क्योंकि वहाँ पे अंधेरा रहता है, तो यहाँ पे ये चमकते हैं, तो ये क्या है, ये क्या कहलाते हैं, ये दीप्त पिंड कहलाते हैं। सूर्य जो आपका एक प्राकृतिक पिंड है, एक प्राकृतिक दीप पिंड है, और बल्ब आपका क्या है, मानव निर्मित। सूर्य एक प्राकृतिक है क्योंकि ये प्रकृति ने दिया है, हमने, मानव ने इसको नहीं बनाया है, लेकिन जो बल्ब है वो मानव ने बनाया है, इसलिए इसको हम क्या है, मानव निर्मित दीप्त दीप्त पिंड कहते हैं। ठीक है, अब हमारे यहाँ पे क्या है, दीप्त पिंड, हमारी टॉर्च, हमारा सूरज, हमारा ये जो जुगनू है, ये क्या है, दीप्त पिंड है, क्योंकि ये अपनी जो प्रकाश है इसको उत्सर्जन करते हैं, निकालते हैं। ठीक है, और जैसे आपका ये पेन है, ये जो लेडी है, ये टेबल है, ये बुक्स हैं, ये क्या है, अदीप्त पिंड कहलाते हैं क्योंकि ये कोई अपना प्रकाश उत्सर्जित नहीं करते। ठीक है, तो बच्चों, तो इसी पे हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि प्रश्न है कि नीचे दी गई वस्तुओं को दीप्त पिंड अथवा अदीप्त पिंड में हमें क्या है वर्गीकृत वर्गीकृत करना है। तो हमारा दीप्त पिंड कौन सा है, हमारा सूर्य। क्यों? क्योंकि ये अपनी जो लाइट है अपनी निकालता है सूर्य। हमारा उसके बाद टॉर्च हमारा क्या है, दीप्त पिंड में आएगा, और हमारा जुगनू ये भी क्या आएगा हमारा दीप्त में, क्योंकि ये अपना प्रकाश को क्या है खुद जो है उत्सर्जित करते हैं। तो हमारा तीन कौन कौन से है, सूर्य, हमारा टॉर्च और जुगनू, और हमारा अदीप्त जिसमें से जो अपने प्रकाश को उत्सर्जित नहीं करता वो कौन सा है, किताब।
इसके बाद हमारा पेन और हमारी मेज, ये क्या है? हमारे अदीप्त पिंड है, क्योंकि ये अपने में से कोई भी प्रकाश को उत्सर्जित नहीं करते। ठीक है, तो आप क्या है इसमें से अपने यहाँ से बेटा छांट के लिख लें। अब हम बढ़ते हैं आगे, हमने ये कर लिया दीप्त क्या है, अदीप्त क्या है। अब है पारदर्शी, अपारदर्शी और पारदर्शी, जो ये है, है इसको हमें तीनों को पढ़ना है। पारदर्शी वस्तु, पारदर्शी वस्तुएँ जो अपने अंदर से प्रकाश को जाने देती हैं, जिसके कारण हमें आर पार दिखाई देता है। ठीक है, ये वो वस्तु होती है जिसके आर पार हम क्या है देख पाते हैं। जैसे आप कोई शॉप में जाते हैं टॉफ़ी लेने, तो आप जो जो शॉप जो शॉप के जो शॉपकीपर होते हैं, जो टॉफ़ीज़ होते हैं, वो एक जार में रखते हैं। वो क्या होती है, ट्रांस आपको टॉफ़ी उसके अंदर क्यों दिखती है, क्यों? क्योंकि जो आपका जार होता है वो वो क्या होता है, पारदर्शी होता है, उसके आप आर पार देख सकते हैं। ठीक है, तो ऐसी वस्तुएँ जिसके अंदर से प्रकाश, जो वस्तुएँ अपने से प्रकाश को जाने देती है और जिसके आर पार हम देख पाते हैं, उसको हम पारदर्शी बोलते हैं। ठीक है, जैसे आप यहाँ पे भी देख रहे हैं, ये क्या है, पारदर्शी, जो अंदर से प्रकाश को जाने दे रही है और ये लाइट क्या है, पूरी यहाँ से जा रही है। अपारदर्शी वस्तुएँ जो अपने अंदर से प्रकाश को नहीं जाने देती, जिसके कारण हमें आर पार नहीं दिखाई देता। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये क्या है, अपारदर्शी है। ये क्या है, ब्लैक ब्लैक हो गया पूरा, क्योंकि ये अंदर से अपने अंदर से प्रकाश को जाने ही नहीं दे रही। जैसे आपकी कोई दीवार हो गई, आप एक अगर आप एक कमरे में बैठे हैं तो आप क्या है, दीवार के आर पार आप नहीं देख पाएंगे दूसरा इंसान बंदा क्या कर रहा है, तो वो क्या है आपकी पारदर्शी, वो आपकी अपारदर्शी है। और आपका पारभासी क्या है, वो वस्तु हैं जो अपने अंदर से थोड़ा प्रकाश को जाने देती है, जिसके कारण हम वस्तु को धुंधला या स्पष्ट नहीं देख पाते। जैसा आप इसका एग्जाम्पल हो सकता है नेचुरल, जैसे आप खाना लेके जाते हैं तो आप कभी-कभी जो है आप पेपर में क्या है खाना बांध के ले जाते हैं तो उसमें क्या तेल लग जाता है, तो आप उसमें देखने की कोशिश करते हैं तो आपको धुंधला दिखाई देता है, या कोई आपकी पॉलीथीन हो उसमें से भी आपको क्या है धुंधला दिखाई देता है, तो वो क्या है आपका पारभासी। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि अंदर से थोड़ा प्रकाश को ये जाने देती हैं, तो ये क्या है, पारभासी है। तो हमने ये समझ लिया है। तो अब हम अपने क्वेश्चन पे आते हैं कि प्रश्न है, निम्नलिखित वस्तुओं में को पारदर्शी, अपारदर्शी और पारभासी में हमें बदल, हमें मतलब निशान लगाने हैं। लेकिन इस निशान लगाने का तरीका इन्होंने दे रखा है कि जो पारदर्शी वस्तुएं उनको हरे से करना है, पारभासी को नीले से, और जो अपारदर्शी है उसको लाल से करना है। तो हम करते हैं, इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं, ठीक है। अब हमारा पत्थर जो है, हम पत्थर को बिल्कुल भी उसके आर पार नहीं दे सकते, वो अपारदर्शी है। तो हम बेटा इसको आप, मैं निशान लगा रही हूँ, आप गोला लगाएं क्योंकि यहाँ पे कमी है। पत्थर आपका अपारदर्शी है, किताब आपकी अपारदर्शी है, हवा जिसकी हवा की है आप उसके आर पार देख सकते हैं, तो वो क्या है, पारदर्शी। ये क्या है, ग्रीन से हमने लगाया। कांच आपका है पारदर्शी होता है। पन्नी जो मैंने अभी बात करी पॉलीथीन, वो क्या होता है, पारभासी होता है, उसके हम देख सकते हैं लेकिन बहुत कम, तो हम क्या लगाएंगे, नीले से।
दीवार मैंने आपके बात करी, जो ये होती है अपारदर्शी, इसको लगाएँगे हम लाल से। चश्मा आपका पारदर्शी होता है, इसको लगाएँगे हम ग्रीन से, और बटर पेपर आपका नीला लगाएँ, क्यों? ये थोड़ा पारभासी होता है, इसका हम थोड़ा सा देख पाते हैं। ठीक है, तो आप एक बार और रिवाइज कर लेते हैं। पत्थर और किताब, पत्थर, किताब और दीवार आपकी क्या है? अपारदर्शी है। हवा, कांच और चश्मा आपका क्या है? आपका पारदर्शी है, उसको क्योंकि हमने ग्रीन से लगाया है। यहाँ पे आपको कलर दे रखे हैं और आपका जो ब्लू है ये है बटर पेपर और पन्नी जो है आपकी पारभासी, क्योंकि इसकी अपने अंदर थोड़ा प्रकाश को जाने देती है। तो बच्चों ये आपकी सिक्स क्लास की बच्चों worksheet है। I hope, मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आई होगी। ठीक है, समझ में आई होगी तो बहुत अच्छे से कीजिए, अच्छे से अपनी तैयारी कीजिए। ठीक है बच्चों, मिलते हैं आगे की worksheet के साथ। हमेशा खुश रहिए, कोविड नाइन्टीन से बच के रहिए, बहुत फैल रहा है आजकल। अपने आप में और अपने लोगों के बीच में अवेयरनेस फैलाइए कि हमें मास्क लगाना है, दो गज दूरी का ध्यान रखना है और ठीक है, और हमें अपने हैंड को है रेगुलरली वॉश करना है। चलो बच्चों, अब मिलते हैं आगे की worksheet के साथ। बाय बच्चों।